Good morning everyone, क्या हाल चाल, welcome to my channel, hello, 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 how are you doing, hi guys, good morning, good morning, good morning, good morning, चल, आजो, and we'll get started, am I live, yeah, I'm live, good morning, good morning everyone, good morning, good morning, good morning, good morning, ठीक है, तो, आज इस channel पे ये पहला lecture है, पहली बात की क्यों मैंने ये channel बनाया, ठीक है, तो बेटा मैंने ये channel इसलिए बनाया, so that, सब होचपोच होचपोच होगया तो उस channel पे, और मेरे content लोगों को नहीं मिलते तो, तो ये channel मेरा content repository की तरह काम करेगा, ताकि मुझे सेम चीज़ों को दस बार दुबारा नहीं पढ़ाना पड़े, तो सब चीज़ का, जैसे biology का PYQ, biology का exemplar, detailed lecture, one shot lecture, marathon lecture, NCRT review, सब कुछ आपको यह channel पे, पूरा systematic तरीके से एक playlist पे मिल जागा, जैसे आपको, ये key notes के basis पे, playlist पे पूरा content आपको एक जगह, एक playlist पे मिलेगा, और कुछ खौच खौच नहीं जाएगा, आपको धूनने के जरूरत नहीं पड़ेगे, तो इस channel को, launch करने का मकसद और उद्देश यही था, कि कोई बच्चे कल्प को बाद में भी आ रहा है, तो उनको एक जगहा पे, सारा का सारा content मिल जाए, ठीक है, तो अगर, आपने इस channel को subscribe नहीं किया, तो इसको subscribe कर दीजे, biology की सारी one-stop solution आपको इस channel पे मिल जाएगी, जैसे पहले उमीद प्लस वाले पे मिलती थी, ठीक है, अब ये series कौन सी series है बटा, इस series का नाम है rapid NCRT revision, देखो, अब बोलोगे sir, is this series enough to score 320 marks in biology exam, या 340 plus marks in biology exam, I will say yes, क्यूंकि इस series से हमने NCRT को combine करके capsule ने मना दिया, आपको दे दिया, क्या इस series से आपके सारे concept भी clear हो जाएंगे, नहीं, बट आप सवाल बनाने like concept कर लोगे, मतलब जैसे जो भी chapters में आपको करार हो, जैसे living world है, plant kingdom है, biological classification है, animal kingdom है, morphology of flowering plants है, ऐसे जो ratification वाले chapter है, उसको आप सिर्की note से कदलते हैं, बागी कुई chapters को आपको illustrated भी देख किया था, तो उसे सिर्फ exam में number चाहिए, उसको समझना नहीं है, underlying बहुत जादा अंदर का concept, तो उसके लिए यह series apt है, वैसा नहीं है, कि मैं आपको इसमें concept नहीं समझाओंगा, मैं समझाने के कोशिश करूँगा, बट अगेर, given time frame में आप इतनी चीजें ही समझा परते है ठीक है, PYQ इसमें tagged है, exemplar इसमें tagged है, और सवाल इतना मैं बता देता हूँ, इसी keynote से आता है, ठीक है, last year भी मैंने दिखाया था, 100 में से 99 सवाल इसी keynote से आता है, तो इस keynote का PDF, जो मैंने इसमें extra edition किया है, और जैसे मैंने आपको पढ़ाया, यह keynote सारे बच्चों को देखना है, चाहे उन्होंने पहले NCRT review series देखा है, चाहे वो plus पे हैं, चाहे उन्होंने मेरा detailed lecture देखा है, ठीक है, जो लोग मुझे जानते नहीं बटा, मेरा नाम Dr. Anand Mani है, I am the chief academic officer at Unacademy, और मैं NEET UG और NEET PG के बच्चों को पढ़ाता हूँ, चली, everyone is excited, so that we can get started with our class, शुरू करे शुरू करें, शुरू करें, शुरू करें, शुरू करें, शुरू करें, हाँ जी, बेटा, plus वालो की class होगी है, regular जैसे चल रहा हो, सबको चलता रहा है, चलो, आजो, शाबार, good morning, good morning, good morning, let's get started, let's get started, मैं इसको थोड़ा छोटा कर दोता हूँ, and we will get started, ठीक है, इसमें आप को लिखना नहीं है, ज्यादा तर, आप ये notes लेंगे, इसी notes को custom करके, अपने notes बनाएंगे, बट आपको ये देखना बहुत सब्सक्राइब, चलो, आईए, जो जो मैं add करता जाएंगा, वो add करते जाएंगे, जो जो मैं लिखवाता जाएंगा, आप लिखवाते जाएंग तो I'll get started with the simplest chapter जहां से एक सवाल आएगा, कहां से आएगा मैं exactly आपको बता दूंगा इस वीडियो के अंतर, ठीक है, तो क्या कह रहा हूँ, Life is a unique complex organization of molecules expressing through chemical reactions which lead to growth, development, responsiveness, adaptation and reproduction यह सारे features बता रहा है, जो features हो सकते हैं, Life के, ठीक है, तो जो भी हम Life में observe करते हैं ना, जैसे responsiveness, तुमने को stimuli दिया, है ना, और उसमें मैंने response दिया, तो उसको responsiveness कहता है, ठीक है, चल्ड़एंग और लिविंग और गानिजम is a self-replicating, evolving and self-regulating interactive system capable of responding to external stimuli, ध्यान से सुनो, NCRT के लाईन, क्या बोल रहा है, it is a self-replicating, self-replicating मतलब क्या हुआ, अपना copy बना सकता है, किसी ना, किसी तरह से अपना copy बनाता है, evolving, धीरे-धीरे course of evolution में होता जा रहा है, self-regulating, अपना body का temperature, अपना hormone का level, अपना जो भी उसका physiological mechanism है, उसको regulate करके रखता है, ठीक है, अच्छा, और, it is capable to, responding to external stimuli, external stimuli क्या हुआ, any change in the environment को हम stimuli कहते हैं, any change in the environment को हम stimuli कहते हैं, तो external stimuli में भी change को perceive करता है, external stimuli को भी perceive करता है, अब आते हैं, क्या-क्या, properties है living organism, तो यहाँ पर सवाल आता है, which of the following is a distinctive, yet defining property of living organism, which of the following are properties of living organism, but वो defining feature नहीं होता, इन दोनों पर सवाल आते हैं, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है, तो पहला growth क्या होता है, तो growth क्या है, it is the increase in the number of and mass of cells by cell division, तो growth दो तरगा हो सकता है, एक हो सकता है extrinsic growth, ठीक है, और दूसरा हो सकता है intrinsic growth, ठीक है, अगर deposition बाहर की तरफ हो रहा है, और उसकी वज़य से growth हो रहा है, that is extrinsic growth है, न, if deposition और growth occurs from outside, तो हम क्या बोलेंगे इसको, हम उसको कहेंगे extrinsic growth, तुम नहाए नहीं हो, ठीक है, तुम्हारे मेल लग गया है और उसका deposition हो गया है, ऐसा थोड़ी तुम्हारे ग्रोथ हो रहा है, that is extrinsic growth है, एक पत्थर है, तुम देखो mountains उचे होते हैं, जाते हैं, due to the deposition of sediment, तो वो extrinsic growth है, तो अगर deposition बाहर की तरफ हो रहा है, तो extrinsic growth है, ठीक है, if deposition और growth occurs from inside, अंदर से, तो क्या कहते हैं इसको, तो इसको हम intrinsic growth करते हैं, अंदर से बाहर अगर growth हो रहा है, that is intrinsic growth, बहुत अमेजी, बहुत अमेजी, ठीक है, तो in plant, growth continues throughout the lifespan, बहुत important point है, plant में ऐसा कोई time born नहीं, इतने सा की growth होगा, plant का growth पूरे जंदगी भर होता रहता है, आप देखो को पत्ते नहीं आते जाएंगे, कुछ पुराने पत्ते जाड़ जाएंगे, फिर नहीं पत्ते आ जाएंगे, ठीक है, in animals, growth is only up to a certain age, बता अब देखो मैं लंबे और नहीं होगा, बुद्धा हो गया हूँ, तो मैं लंबा और नहीं होगा, तो growth एक certain age तक है, तो however cell division occurs to replace lots, ठीक, growth होता क्या है, it is an increase in mass and size, but non-living thing भी तो growth है, अगर मालो यह bottle है, अब इस bottle पे हम plastic चिपकाते जाएंगे, plastic चिपकाते जाएंगे, यह plastic का deposition कराते जाएंगे, तो इसका size तो बड़ा होता ही जाएगा, तो क्या फाइदा हुआ, क्या growth defining property हुआ living organism का, no sir, growth is not a defining feature of living organism, but, but अगर हम intrinsic growth की बात करेंगे, तो intrinsic growth is a defining feature of living organism, ठीक है, तो in living organism, growth is from inside, तो intrinsic growth is a defining feature of living organism, but, अगर हम सिर्फ ग्रोथ की बात करेंगे, तो growth is not a defining feature of living organism, clear है, growth is growth is not a defining feature of living organism, organism, क्यों नहीं है, क्योंकि जैसा मैंने पहला चीज़ बता है, कि माल लो animal में एक एच के बाद growth होग जाते हैं, मर थोड़ी जा रहा हो, जिन्दा तो है, ठीक है, intrinsic growth is a defining feature of living organism, ठीक है, अगर आपको specifically दिया intrinsic growth, तो वो defining feature है, intrinsic growth is a defining feature of living organs, growth हमने कतम कर लिया, है न, तो growth में अगर आपसे सवाल पूछे, तो अगर सिर्फ डाला है कि is growth a defining feature of living organism, नो सर, growth is not a defining feature of living organism, अगर डाला है, सर क्या intrinsic growth defining feature of living organism, यस सर, intrinsic growth is a defining feature of living organism, अगला, दूसरा आते हैं, reproduction पे, दूसरा आते हैं, reproduction पे, क्या reproduction defining feature है, living organism का, reproduction क्या होता है, it is the production of progeny, having features similar to those of parents, parents से similar अगर कोई progeny है, ठीक है, तो उसको हम reproduction कहते है, तो कैसे reproduce कह सकता है, asexually, बिना sex के, and sexually, sexual reproduction involved होगा, है ना, तो दो तरह से reproduction होता है, एक होता है asexual reproduction और दूसरा होता है sexual reproduction, ठीक है, in unicellular organisms, in unicellular organisms, growth and reproduction are the same, because cells reproduce by cell division, तो in unicellular organism क्या है, growth and reproduction are the same thing, in unicellular organisms, growth and reproduction are the same thing, cells divide, और division की वज़े से ही reproduction वज़े से एक amoeba है, ये amoeba divide करके, दो amoeba बनाएगा, ठीक है, तो in this case क्या दिख रहा है आपको, growth and reproduction are the same thing, growth and reproduction are the same thing, ठीक है, many organisms do not reproduce, जैसे mules, mules होता है न, female horse और male donkey को cross करते तो mule बन जाता है, ठीक है, worker भी, worker भी, तुमारी female भी होती है, जो sterile होती है, आना female भी होती है, जो sterile होती है, ठीक है, infertile human couples, अब ये सब जिन्दा तो है, बट क्या ये reproduce कर रहे हैं, नहीं सर ये reproduce नहीं कर रहे हैं, इसी लिए, reproduction is also not a defining feature for living organism, reproduction is also not a defining feature for living organism, clear है, बहुत important point mention कर दीजे, कि reproduction is not a defining feature for living organism, ठीक है, दूसरा point क्या important था, कि unicellular organisms में, growth and reproduction are the same, unicellular organisms में, growth and reproduction are the same, वरकर भी male sterile है नहीं बटा, देखो, बी में क्या होता है, बी में क्या होता है, एक तो queen होती है, fertile है, ठीक है, ये female होती है, ठीक है, एक होता है, drones, ये fertile होता है, ये male होता है, और ये parthenogenesis से बनता है, ठीक है, और एक होती है, worker भी, ये भी female होती है, और ये, ये भी female होती है, ये sterile होती है, मतलब ये बच्चा पैदा नहीं कर सकती है ना ठिक है ये भी फीमेल होती है और ये स्चेडाई कोती है चेले बहुत बढ़ी है ना drone fertile होता है याज रटीए का है drone fertile होता है drone steak नहीं होता तीसरा آते है है that is metabolism तीसरा आते है that is metabolism Metabolism, Metabolism आपको पता है, Metabolism होता है, Catabolism plus Anabolism, Metabolism is the sum total of all biological reaction taking place in a living system, sum total of all biological reaction taking place in a living system, Metabolism क्या होगा, Metabolism is equal to Catabolism plus Anabolism, तो जितना Breakdown का Process होता है, इसको हम Catabolism कहते हैं, और जितना Addition का Process होता है, इसको हम Anabolism कहते हैं, Metabolism क्या हुआ, Total Living Reaction, जितने भी Living Reaction मेरे Body में हो रहे हैं, उसको हम Metabolism कहते हैं, तो It is the defining feature of Living Organism, सभी Living Organism में जो भी जिन्दा है, Metabolism होगा, तभी तो Energy प्रडूस होगा, तभी तो Food Store होगा, तभी तो Body अपने आपको Regulate कर पाएगा, इसलिए Metabolism is a defining feature for Living Organism, इसलिए Metabolism is a defining feature for Living Organism, ठीक है, Metabolic Reactions can be demonstrated outside the Body, अब कुछ Metabolic Reaction है, जो Body के बाहर भी हो सकते हैं, माल लो, हम बोलते हैं ना कि अगर माल लो कि मैंने Potassium Dichromate को Burn किया, है ना, तो वो reaction है, this is a Catabolic Reaction, तो Cell के बाहर भी reaction हो सकता है, है ना, तो Metabolic Reaction can be demonstrated outside the Body in Cell-Free System, ठीक है, तो Isolated Metabolic Reactions are in vitro, are living, not living things, but living reaction, बहुत important point, अगर Cell-Free System में, माल लो कि एक Test Tube में, हम reaction कर रहे हैं, तो वो है तो Metabolic Reaction, वो है तो Living Reaction, but it is not a Living Organism, तो एक बहुत important point है, कि अगर in vitro Metabolic Reaction हो रहा है, in vitro मतलब outside the Cell, या outside the Body, ठीक है, या Test Tube में, तो यार रखेगा in vitro, outside the Body, ठीक है, तो अगर in vitro Metabolic Reaction हो रहा है, in vitro Metabolic Reaction हो रहा है, तो यह Living Reaction है, ठीक है, but not Living Organism है, ठीक है, अगर in cell, cell के अंदर, या in vivo reaction हो रहा है, या Body के अंदर हो रहा है, तो यह क्या है, Living Thing है, and क्या Metabolism Defining Feature है, Organism का हाँजी सर, Metabolism Defining Feature है, Organism का हाँजी सर, Metabolism Defining Feature है, Organism का, अगर बढ़ा, अगला आते हैं, Cellular Organization, आपने पढ़ा होगा, Cellular Organism, ठीक है, Organisms are made up of one or more cells, इसको हम Cellular Organization केते हैं, अगेन, क्या यह Defining Feature है सर, It is the Defining Feature of Living Organism, It is the Defining Feature of Living Organism, क्या हो रहा है, Cell बन रहा है, Cell से Tissue बन रहा है, Tissue से Organ बन रहा है, Organ से Organ System बन रहा है, An Organ System से Organism बनेगा, है ना, तो Cellular Organization, Arrangement of Cells to perform a specific function, Is the Defining Feature for Living Organism, Is the Defining Feature for Living Organism, तो कौन-कौन सा अभी तक दो Defining Feature हमें मिल गया है, एक Metabolism मिल गया है, और एक Cellular Organization मिल गया, ठीक है, तो बोलोगे सर, Unicellular Organism, कौन सा Cellular Organization है, एक Cell तो है, तो इस also a Defining Feature for All Organism, तो है ना, तो इसका कोई exception नहीं होगा, इसका कोई exception नहीं होगा, ठीक है, चलिए, अगला आते हैं, Consciousness या Responsiveness, Consciousness या Responsiveness, क्या होता है, it is the ability of organisms, to sense the environment, sense the environment मतलब क्या हुआ, इसको हम कहते है, जो any change in the environment is called, stimuli, any change in the environment is called, stimuli, ठीक है, and respond to environmental stimuli, like external stimuli में response कर रहा है, तो stimuli क्या हो सकता है, light हो सकता है, water हो सकता है, temperature हो सकता है, कोई दूसरा organisms हो सकता है, कुछ chemical हो सकता है, कुछ pollutant हो सकता है, कुछ भी, कुछ भी change जो external environment में आया मेरे, और हम उस पे किसी प्रकार से respond कर रहे हैं, तो वो मेरा consciousness है, या वो मेरा responsiveness है, है ना, वो मेरा consciousness है, या वो मेरा responsiveness है, तो ये consciousness और responsiveness दोनो defining feature है, living organism का, क्या हो रहा है, कि मेरे external environment में कोई change आ रहा है, ठीक है, तो any change, in the external environment, क्या करता है इसको हम, stimuli, body, जैसे stimuli परसीव करता है, इस पर क्या करता है, respond करता है, इसको हम कहते है, response, क्या कहते है इसको, इसको हम कहते है, response, अब इस पर सवाल आएगा, coma patient क्या है, अब जैसे पिछले वाले में एक सवाल आएगा, कि क्या है virus, तो बिटा virus तो living नहीं कह सकते न, virus तो living भी है, non living भी है, अब यहाँ बोलोगे, कि सर, coma patient क्या है, अब coma patient, normal condition में तो नहीं पैदा रहता न, अगर मालो, आज ventilator का invention नहीं होता, तो क्या coma patient जन्दा रह पाता, क्योंकि self dependency नहीं है उसकी, है ना, तो coma patient को कैसे तुम count कर सकते, these are all exceptions, है ना, coma patient तो तुम जबड़ ज़स्ती किछी को रखते हो, अगर मालो, कि मैं मर जाओ आज, तो तुम मुझे ventilator पर रखलो, एक दिन रखलो, दो दिन रखलो, तीन दिन रखलो, चार दिन पर रखलो, पास दिन रखलो, तुम मेरे body का सारा metabolism, externally regulate कर रहे हो, सब कुछ externally कर रहे हो, तो मैं तो conscious नहीं हूँ, लेकिन technically मैं जिन्दा हूँ, तो अगेन वो medical implication इसमें आ जाता है, natural case में आसा नहीं होना चाहिए न, इश्वर अला इन्होंने तो नहीं बनाया न, coma patient, हाना, तो इसमें जिए, ठीक है, चार, बढ़िया, तो यहाँ पर या गया, क्या, consciousness is not the defining, consciousness is the defining feature for living organism, क्या ये defining feature है, बिल्कुल इस the defining feature of living organism, ठीक है, एक और important सवाल आता है, पता नहीं मेरे टीम ने क्यों इसको highlight नहीं है, पीवाई की है, ठीक है, human is the only organism that has self-consciousness, देखो, consciousness मतलब क्या होता है, कि अपने atmosphere का आवाज, एक कुत्ता है, या एक share है, या एक hiran है, उसको पता है कि उसको पीछे share है, जो उसको मारने वाला, that is called consciousness, ठीक है, but self-awareness, तुमें खुद के होने का ऐसा, अब किसी बिल्ली को नहीं देखे हो ना, कि आके अपना चक्कर है कि ओ वाई, क्या hairstyle है मेरा, बिल्ली को मतलब नहीं है, बिल्ली को मतलब नहीं उसका figure खराब हो गया, लेकिन मुझे अब लग रहा है कि यार मेरा तोन निकल गया, है ना, तीन मेने pregnant हो गया हूं मैं, क्योंकि I am self-aware, मुझे लग रहा है यार बाल खराब हो गया, पर शेट यार, है ना, फैशन हम देख तो कपड़ा पहनने है, है ना, मुझे लग रहा है यार ये वाली घड़ी अच्छी पहननी चाहिए, that is self-conscious, self-awareness, है ना, तो self-consciousness is a defining feature for human beings only, self-consciousness is a defining feature for human beings only, लिख लिजी, self is a defining feature for human beings only, चलिए, बहुत अमेज़न, बहुत अमेज़न, आओ, आगे बात करते हैं, अब आते हैं, आपने समझगा defining feature कौन कौन सा था, self-consciousness human being के लिए, living organism के लिए पूछा जाए तो कौन सा है, metabolism, ठीक है, cellular organization, और, और consciousness, ये तीन defining feature है, living organism का, growth और reproduction defining feature नहीं है, अगर intrinsic growth की बात परोगए, तो वो defining feature है, इससे एक सवाल आ सकता है, इसी तरह से घुमा के तोड़ करों के, I don't think कि, इसमें किसी को भी कोई दिक्कर आईगी है, चो, अगला आते हैं, diversity in living world, कितना कितना कितना, NCRT का line है, अब से इसको सुनते हैं, ठीक है, तो the number and types of diversity present in earth, refers to as biodiversity, earth पे जितना तरह का diversity है, इसको हम biodiversity कहते हैं, कितना number of species है, 1.72, 1.8 million, फिर उसके global estimate कहता है, कि यह species diversity 7 million तक हो सबता है, ठीक है, systematics क्या होता है, it is the study of identification, classification, and nomenclature of organism, identify किये, फिर उसके बाद उसको हम किसी डब्बे में रखे, और उसके फिर उसका नाम दिये, ठीक है, तो systematics, एक study है, जो organisms को identify करता है, उसको classify करता है, और उसको नाम देता है, ठीक है, systematics turn, arrangement, ठीक है, यह evolutionary relationship को भी consider करता है, इसको हम कहते है, philogenetic relationship, ठीक है, तो कभी भी, जब हम classification कर रहे हो, तो हम evolutionary relationship देखते भी है, ठीक है, basically देखो, समझो, कि माल लो, कि कोई आया, एक चीज तुमको दिखा, अच्छा, ये है, अच्छा, पहले तो हम इसका देख लेते हैं, तो हम पहले identify करने क्या है, ठीक है, उसके बाद, अच्छा, इसके basis पर इसको, अनपढ़ क्लब में डाल देते हैं, तो वो classify हुआ, और उसके बाद इसका नाम रख देते हैं, चिंटू राम, तो वो nomenclature हो, यही चीज़ है, identification, classification, and then nomenclature, ठीक है, Systema Natura is a book written by Linneus, important है सवाल आया, Linneus चाचा ने एक book लिखा था, that is called Systema Natura, Systema Natura is a book written by Linneus, सारे पॉइंट हमने देख लिए, क्या, number of species कितना है अभी, 1.72, 1.8 million, Systematic क्या होता है, branch और biology यह डील करता है, identification, classification, and then nomenclature of organism, तीसरा point हमने क्या देखा, एक किताब लिखी है, Linneus ने, इसी को करने के लिए, that is called Systema Natura, father of taxonomy भी, Carlos Linneus ही है, यह भी लिख लो, father of, क्या है, father of taxonomy भी हमारे, Linneus ने चाही है, ठीक है, आगे बाद, अगला आते हैं, क्या-क्या प्रोसेस होता है, taxonomy का, ठीक है, सबसे पहला, सबसे पहला हमने क्या किया, Characterization, कि किस तरह का और्गानिजम है, ठीक है, तो Basic Process of Taxonomy है, कि कोई एक और्गानिजम आया, तो मैंने क्या किया, Characterize किया, Understanding the Characters of Organism, Such as External and Internal Structure कैसा है, Cell कैसा है, उसका Developmental Process कैसा है, Ecological Information कैसा है, और Evolutionary Relationship कैसा है, ठीक है, उसके बाद, उस और्गानिजम का Correct Description बता है, कि भाई, ऐसा और्गानिजम है, I have identified this organism, and this is the feature of this organism, ठीक है, तो पहले मैंने, और्गानिजम को identify किया, अच्छा, उसके बाद फिर मैंने, उसको Different Categories में रखा, तो it is the grouping of organism into, convenient categories based on character, तो उसके लक्षन के हिसाब से, उसको मैंने Categorize किया, तो उसको हम Classification कहते हैं, तो पहला step is Identification, दूसरा is Classification, और उसके बाद फिर, अब जब घर पे कोई आया है, तो उसका नाम तो रखोगे, है ना, तो फिर उसका नाम रखा गया, the third step is called Nomenclature, तो sequence आता है, आपसे पूछता है, कि भाईया किस-किस sequence में क्या हो रहा है, तो पहला step क्या है ब्रो, पहला step is Identification, हमने Organisms को Identify किया, उसके बारे में बताया, ठीक है, Identification, हमने उसको Study किया, उसके बारे में सब खुछ जानकारी प्राप्त की, और उसको बारे में बताया, ठीक है, दूसरा step हमने बताया है सर, कि Classification, अब इस Organism को हम रख कहां रहे हैं, that is Classification, इस Organism को हम रख कहां रहे हैं, that is Classification, और तीसरा पाट है बेटा, is Nomenclature, इसको हमने एक नाम दिया, चिंटू, राम का जो नाम दिया, इसको हम कहते हैं, Nomenclature, ठीक है, तो Nomenclature क्या है, It is the Standardization of Names, of Organisms such as, Organism is Named by the Same Name, over the World, अब देखो, पता है, मतलब लॉकी, तोरी, कुछ भी कह देते हैं, उसको पता है, तो अगर हम एक नाम दे दे, और पूरी दुनिया में उसी नाम से उसको जाना जाए, तो कोई दिक्कत नहीं होगा, माल लो, कि मैं गया किसे Scientific Concert में, या Convocation कहीं पर भी Scientific Feternix से में इंटरेक्ट करो, मैं बोलो ना, यार आलू बहुत बढ़िया चीज है, उसको क्या पता आलू, है ना, वो तो अंग्रेजी पोटेटो बोल रहा है, मैं यह आलू आलू कर रहा हूं, वो पोटेटो पोटेटो कर रहा है, हम बात सेम चीज कर रहे हैं, बढ़ हमें नहीं पता Standard नाम, अगर मैं उसको बोलो Solanum Tuberosum, उसके लिए भी Solanum Tuberosum है, मेरे लिए भी Solanum Tuberation है, तो Standard नाम हो गया, और हम लोग आपस में इंट्राइक करके, बता पाएंगे, हाँ यह नाम है, राइट, चल, तो इसको हम कहते हैं, Nomenclature, अभी जो हम Nomenclature की बात करेंगे, उसको हम बोलते है, Binomial Nomenclature, यह Classification भी Lineage चेचा ने दिया था, Binomial मतलब 2, Trinomial मतलब 3, Polynomial मतलब बहुत सारा, और एक Common Name होता है, तो जैसे Nomenclature में पहला है, Common और Vernacular Name, ठीक है, दूसरा था, Polynomial, क्या होता था, पूरा सब कुछ इसके बारे में explain कर दिया रहता, इतना बड़ा नाम थोड़ी है, याद होगा, अब जैसे आता था कि, उसका बाहु वली मूभी देखोगे, महेश्वती सामराज का, पूरा लंबा लंबा है ना, कि इसने उसमें, या गेम अब थोड़न देखोगे, तो ब्रेकर आफ चेंज, मदर आफ ड्राइगेंज, फलना डिकान उसके बारे में डीटेल ने बताया है, ठीक है, उस तरह के नोमिन क्लेचर को हम पॉलिनोमिल नोमिन क्लेचर काता है, यसे आम है, तो आम के बारे में सब कुछ बता देगा लाटेटी, तो उतना लब्मा नाम थोड़ी को याद रखेगा, छोटा घर का भी नाम तो नाच, ठीक है, तो फिर आफ बाइनोमिल नोमिन क्लेचर, ठीक है, और चौथा है, चौथा है, ट्राइनोमियल, नोमेंक्लेचर, ठीक है, बाइनोमियल नोमेंक्लेचर की अगर हम बात करें, तो बाइनोमियल नोमेंक्लेचर क्या होता है, इसमें दो चीज़ है, एक होता है जीनस नेम, और दूसरा होता है, स्पीसिज नेम, trinomial nomenclature की बात करें तो इसमें तुम्हारा genus तो है species भी हो गया और एक और चीज़ एड़ हो जाता है that is subspecies एक और चीज़ एड़ हो जाता है that is subspecies ठीक है तो binomial nomenclature was proposed by lineus ठीक है binomial nomenclature was proposed by lineus सवाल आया हुआ ठीक है अच्छा क्या क्या rule है अगर botanical दाना है तो icbn international code for botanical nomenclature important प्लीज मार्क कीजिये इसको international code for botanical nomenclature अगर geological name की बात करेंगे international code for zoological nomenclature ठीक है अच्छा दो और इसमें नहीं दिया है जो इंसे आटी में जिसमें सवाल आ जाता है ठीक है कौन कौन सा है i n v n international code for viral nomenclature ठीक है और तूसरा है दूसरा है दूसरा है INCB international code for nomenclature of bacteria international code for nomenclature of bacteria national code for nomenclature of ठीक है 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 तो scientific names are in Latin ठीक है याद has and written in italics है अगर हाथ से लिखए हो तो underlined होड़ ठीक है ठीक करके है दूसरा वर्ड जो है, वो species name है, या specific epithet, ठीक है, epithet मतलब part, ठीक है, जैसे, जैसे अगर माल लो, कि homo sapiens है, देखो, homo, ठीक है, और sapiens, मैंने लिखा है hand-write, तो मैं underline कर दूँगा इसको, ठीक है, अब homo का ये वाला part, जो पहला word है, ये इसका genus है, ठीक है, और दूसरा जो है, ये इसका, specific epithet है, या species name है, ठीक है, जीनस नेम हमेशा, capital letter से start होगा, species name हमेशा, small letter से start होगा, ठीक है, ठीक है, mangifera indica lin, मतलब name of the scientist, तो mangifera indica is mango, और इसमें mangifera genus name होगया, M capital letter है, indica species name होगया, I small letter है, और lin is the scientist का नाव, ठीक है, चल, अच्छा international code, INCB नहीं सोरी, हाँ, international code for nomenclature, ठीक है, अगर यह यहाँ लग जें, international code for, ICVN, सोरी, international code for viral nomenclature, ठीक है, और यहाँ होगया, international code for nomenclature of bacteria, ICNBA, ठीक है, भावना होगया, international code for nomenclature of bacteria, आगर पिछे होगया, ठीक है, हाँ, ठीक है, हाँ हाँ, अरे हाँ भाई भाई, आई एन मने international का आई एन कर दिया था, ठीक है, चलो, ठीक है, तो genus name और specific नहीं, ठीक, ठीक, अगेन इट वाई, फॉर्स डेस्क्राइड वाई, लीनियस, मैंजीफिरा, इंडिका, लिन, तो लिन जो है, scientist का नाम आ गया, correct, biological nomenclature में scientist का नाम रहता है, abbreviated forms में, अब आते हैं, taxonomical categories क्या होती है, तो classification involves hierarchy of steps in which each step is represented by a taxonomical category है, rank है, तुम देखो के ना, आर्मी में देखो के, captain है, lieutenant है, major है, major general है, brigadier है, then general है, तो rank है, hierarchy है, ठीक है, level है, है तो इसको हम hierarchy कहते हैं, ठीक है, तो सारा category को अगर जोड़ दोगे तो इसको हम कहते हैं, taxonomic hierarchy, लेवल, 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 ठीक है, each category, हर category, एक unit of classification दिखाता है, हर category एक unit of classification दिखाता है, a group of organisms, occupying a particular category is called a taxon, a group of organism, occupying a particular category is called taxon, तो उसका वो taxon हो जाएगा, अगर singular है तो taxon है, और plural है तो tax है, ठीक है, तीन statement हमने देखा पहला, अगर हमको किसी organism को classify करना है, तो हम hierarchy set की हैं, उस hierarchy को हम taxonomical category को जोड़ दोगे, तो बन जागा है तुमारा taxonomic hierarchy, ठीक है, एड यही taxonomic hierarchy का category unit of classification है, तो यार रखेगा, each category represents a unit of classification, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको अगर taxon कहेंगे singular है, plural है तो उसको हम taxa कहते हैं, ठीक, कुछ नहीं है, तो यहां पर देखिए, किस तरह से hierarchy की गया है, तो सबसे चोटा जो है, species है, उसके बाद genus है, उसके बाद family है, उसके बाद order है, उसके बाद class है, उसके बाद phylum है, और उसके बाद phylum है, इसका याद रखने का एक nemonics होता है, K say kingdom, keep, P say phylum, pots, C say class, clean, O say order, or F say family, family, G say genus, gets, or S say sick. So, S say dekhe lo, species, genus, family, order, class, phylum, or kingdom, okay? जैसे हम यहां से इधर की तरफ जाते जाएंगे, जैसे हम इधर की तरफ जाते जाएंगे, common characters, common characters कम होता जाएगा, बहुत important point बता रहें, common characters कम होता जाएगा, बहुत important point बता रहें, ठीक है? जैसे हम taxonomical hierarchy में उपर की तरफ जाते जाएंगे common characters कम होता जाएगा तो याद रखेगा species सबसे चोटा taxonomical hierarchy है ठीक है तो ये चीज़ आ जाता है जैसे अब लोग कुत्ते में देख लो अब देखो जैसे यहाँ पर canis lupis एक कोई domestic dog होगा ठीक है जीनस में सारा canis आ गया wild dog domestic dog जैकल वैकल सब आ गया family में पूरी dog family आ गया ठीक है order में सब कुछ आ गया ठीक है class में सारे mammalian में सारा सब कुछ आ गया quadata में सारे quadates आ गया और kingdom में तुम्हारा animal आ गया तो इस तरह से जैसे हम उपर की तरफ जाता जाएंगे common character कम होता जाएगा ठीक है तो आ देखो एक एक करके सारा देख लो तो species क्या है it is a group of closely related organisms capable of interbreeding to produce fertile offspring it is the lowest category है तो species आपस में mate कर सकते हैं इन में common character सबसे ज़्यादा होता है अब नाम किस-किस का तुमको यार दखना है मैं बता देता हूँ ठीक है कौन-कौन सा homo sapiens याद रखना है आपको modern man ठीक है panthera pardus leopard NCRT में दिया हुए panthera tigris tiger NCRT में दिया है panthera leo lion NCRT में दिया है solanum lycopersicum NCRT में दिया है ठीक है nightshed मत पढ़ो solanum tuberosum ये भी NCRT में दिया है और solanum melangina ये भी NCRT में दिया है अब बोलो कैसे याद रहा है ब्रिंजर melangina इसका violet कलर का है ब्रिंजर है ना तो melanin लगवख pigment है तो उस तरह से melangina याद कर लो ठीक है mangifera indica तो generic name और specific epithet इसमें आपका दिया हुआ है तो सबसे छोटा category क्या है species ऐसे organism जो आपस में interbreed करेंगे और उससे fertile offspring produce होगा fertile offspring क्योंकि वो आगे generation लेके जाएंगे दूसरा क्या है genus aggregation of closely related species को हम genus कहेंगे जैसे potato, tomato, brinjal है ना तो क्या हुआ genus कौन सा है solanum lion, leopard और tiger genus कौन सा है panthera, panthera leo, panthera tigris ठीक है and genus is different from philis philis किसका है cat family अभी आएंगे family क्या हुआ a group of closely related generalize called family a group of closely related generalize called family बहुत अशी बात है family क्या हो गया solanacy genus कौन सा है solanum है ना फिर genus तुमारा petunia and genus धतूरा family तुमारा felidae है जिसमें genus panthera और philis दोनों आ गया ठीक है तो एक लिख लो अगर family तुमारा philidae है तो philidae में दोनों आ गया कौन कौन सा आ गया एक तुमारा panthera genus और दूसरा तुमारा philis यार रखेगा philis genus है और philidae family है ठीक है यह बहुत important है यह बहुत इंपॉर्टेंट है philidae family है solanum genus है solanasi family है बहुत important है ठीक है बहुत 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 है अगला assemblays of related family is called order assemblays of related family is called order यार रखेगा order polynomial जिस पे सवाल आ हो है pyq है includes family convolace and family solanasi बहुत important है तो अगर पूछ दे कि आलू कौन से order में आता है तो कौन से order में आएगा polynomial आलू कौन से order में आता है तो कौन से order में आएगा polynomial तो यार रखेगा convolace और solanasi एक order है that is polynomials कार्णी वोरा में तुमारा ये सारा आ जाता है cat family dog family दोनों आ जाता है order कार्णी वोरा ठीक है assemblays of related order is called class तो primata कार्णी वोरा वगेरा तुमारा आ जाएगा class mammalia में ठीक है फिर phylum आ गया division होता है in case of plant यार दखेगा plant में phylum नहीं होता plant में division होता है animals में phylum होता है ठीक है ये बहुत important point यार दखेगा ठीक it is the assemblage of related class ठीक है amphibia reptilia apes mammals सब phylum आपने non-quadata है quad data है और plant में division होता है plant में phylum नहीं होता है ये बहुत important point है division in case of plant ठीक है phylum को मिला दखेगा तो kingdom मनेगा अभी हम लोग 5 kingdom classification पढ़ते हैं कुछ में 6 kingdom classification भी पढ़ते हैं तो the assemblage of related phyla highest category तुमारा जो है that is kingdom lowest category species है highest category kingdom ठीक है अब ये NCRT का एक table दिया हुआ है जो आपको पढ़ लेना चाहिए किसका है human का है homo sapiens homo hominidae primata mammalia codata और animalia ठीक है पढ़े हो ये तो पढ़े ही हो ये तो basic है आ जाएगा ठीक है तो नाम आपको जान के रखना है musa domestica house flyer तो musa domestica तो यहीं से पता चल गया तुमको ठीक है musidae भी पता चल गया ये ना order क्या होता diphterians में आते हैं ये class कौन से होगा insecta, arthropodol, animalia ये भी आपको याद रहेगा इसमें भी mangifera, indica ये तो याद हो जाएगा family is araki, nedace इस पर सवाल आया है ये भी pyq है order is spindles इस पर भी सवाल आया हुआ है dipot में आएगा class angiosperm में और plant important है ये तो आपको करना ही करना है wheat, triticum, estivum ये चलो आ गया कौन से family में आता है osc में आता है, oils में आ गया monocot angiosperm में प्लांट है this table is important हो सकता है कि इस पर सवाल आ इस पर सवाल आजाए ncrt में ये table दिया है तो ये important है, इसको आप देखते रहेंगा और ये याद करने पड़ेंगा this is important, जितना भी मैंने keynotes में दिया है उसको आप छोड़ने का सपने में में भी नी सो सकते है अब आते है taxonomical aids पर आते है taxonomical aids पर हमने सब कुछ almost करते है 90% chance रहता है कि सवाल जो है यही taxonomical aids से आते है सवाल जो है इसी taxonomical aids से आते है 90% chance इसी का रहता है कोई दिक्कत यहां तर कुछ भी ऐसा जो आपको समझ में नहीं है इसके बाहर एक line आपको पढ़ना नहीं है क्या होता है taxonomical aids taxonomical aids हम इसलिए कराते हैं ताकि हम कुछ चीजों को ध्यान रखें क्या fundamental study of living organism पहला fundamental study of different living organism चीजों दूसरा हमको उसके systematic study में help करता है कैसे पढ़ेंगे ठीक है और तीसरा storage of information में help करता है storage of information ठीक है आओ सारे taxonomical aids जो help कर रहा है हमको taxonomy पढ़ने में taxonomy समझने में और उसके nomenclature करने में क्या पहला है herbarium पहला है herbarium herbarium क्या होता है बिटा it is the storehouse of plant specimen बहुत important point लिखो जो highlight में करते जा रहा हूं उसको करते जा storehouse of plant specimen क्या करते हैं एक पौधा लिए पौधा को सुखाए और उसके बाद उसको paper में डाल दिए और उसको फिर mark करती ठीक है इसको हम herbarium कहते हैं तो the plant is dried pressed and preserved on sheets and arranged according to universally accepted classification ठीक है herbarium sheets क्या क्या चीश से leveled होते हैं इस पर सवाल आया हुआ है information about date place of collection English name local name and botanical name family family और उसका collector सब कुछ herbarium में रखा जाता है तुमको कोई गुलाब का फूल देता है तुमको किताब में चप्टा करके रख देता हो तो preserve होगे रह जाता है वह हरवेरियम है कि किसी plant specimen को हमने सुखाया उसको preserve किया उसको press किया और उसको paper में चिपका दिया और उसके बारे में सब कुछ लिख दिया क्या क्या लिखा हमने किस date को collect किया उसके बारे में information उसका collector का नाम उसका English name उसका scientific name सब कुछ हमने उसमें डाला इसको हम herbarium कहते है यार दखिएगा storehouse for plant species only herbarium is a storehouse for plant species largest herbarium जहाँ पे botanical garden है उसी का सुखा के herbarium भी बना दिया वहाँ पे ठीक है चल्ड़ी दूसरा botanical garden क्या होता है botanical garden तो they are specialized gardens having collection of living plants for reference and identification reference और identification के लिए living plants को अगर हम देख रहे हैं तो उसको हम botanical garden कहते हैं ठीक है उसको हम botanical garden यहां क्या है living plants है कैसा conservation कर रहे हैं XC2 conservation कर रहे हैं मतब उसके natural habitat से ला रहे हैं उसको यहां अच्छे habitat में रखके conserve कर रहे हैं बट यार रखिएगा यह living है ठीक है तो specialized gardens having collection of living plant for reference ठीक है each plant is level by इस botanical name and family name कौन कौन से famous botanical garden है royal botanical garden कीव, indian botanical garden हावरा और national botanical garden लखनौ indian botanical garden हावरा और national botanical garden लखनौ clear है clear है अगला biological museum क्या हो क्या है it is a collection of preserve plant अब यहाँ पे क्या हो इस दिए collection of preserve plants and animals for study and reference अब यहाँ पे dead है और उसको हम preserve करके रखे हैं इसको हम preserve करके रखे हैं तो preserve plant भी है animal भी है और यह dead है और उसको हम reference के लिए study करते हैं क्या है specimen preserve in container जैसे दिमाग ना दिमाग को रखना है या हाट का specimen preserve करके रखना है तो हम एक container में फरमेलिन में रख लेते हैं उसको ताकि preserve ठीक है तो dry specimen भी रख सकते हैं plant or animal का dry specimen मतलब कोई एक share है ठीक है share का structure वाला है तो हम share को मार देते हैं और उसके खालें भूसा बर देते हैं तो dry specimen preserve करके रख दिए इंसेट को मार देते हैं उसके बद सको pin कर देते हैं इंसेट बॉक्स में और उसको पार्ट को level कर देते हैं ठीक है तो आफ्टर collecting killing and pinning लाज्ज टुफ्ट एनिमल लाइक birds and mammals को हम रखते हैं penguin दिखेगा कैसे दिखने में मुझे कैसे पता चलेगा तो कोई penguin मालनों मर गया ठीक है तो उसके अंदर का सब कुछ निकाल दिए और skin के दिए और बूसा बर दिए और penguin के structure का आपको दिखी जाता है ठीक है and animal skeleton का यह सब कुछ museum में आता है यह सब कुछ biological museum में आता है जिसमें हम plant और animal दोनों करते हैं अगर botanical museum है तो plant specimen रख रहा होगा अगर geological museum है तो animal specimen रख रहा हो होगा क्या museum is a collection of photograph नहीं museum is not a collection of photograph यहाँ पर यहाँ पर specimen पढ़ा हुआ है museum is not a collection of photograph ठीक है अगला जो लॉजिकल पाग आते हैं अगें यह भी exit to conservation है यह भी exit to conservation है क्या क्या हो रहा है यहाँ पर live wild animals are kept in protected environment under human care under human care live wild animals are kept in protected environment under human care is zoological park यहाँ पर जिन्दा है ठीक है अगें यह भी exit to conservation है यहाँ पर animals को रख रहे है उसके natural habitat से बाहर लाके ठीक है they help us to learn about food and behavior ठीक अब आते हैं कुछ taxonomical aids में आ रही है और भी समान जिस पर सवाल आता है पहला सबसे पहला सबसे पहला क्या की it is a device used to identify organism based on similarities and dissimilarity की समस्के चावी अब बोलेंगे कि भाई एक यह चीज है कोई भी चीज है कोई एक organism है मालो यह organism है ठीक अब इसका देखिए अच्छा इसका ना खड़ा है नहीं खड़ा है तो similar और dissimilarity की basis पर हम उसको identify करते हैं और उसको हम की कहते हैं तो की क्या है is the device used to identify organism based on similarities and dissimilarity ठीक है तो contrasting characters हम लेंगे इन contrasting characters को हम pair कहते हैं या couplet कहते हैं पहला सवाल आता है क्या तो couplet क्या हुआ contrasting characters that appear in pair is called couplet ठीक है हर couplet में दो opposite option होता है ठीक है और हर statement को हम lead कहते हैं यार रखी का key is analytical in nature बता रहा है या तो यह है या तो यह है की is analytical की is analytical in भाईया या तो यह वाला है या तो यह वाला है तो की हमेशा analytical in nature रहता है ठीक है हर statement जो है उसको हम lead कहते है statement जो है contrasting character पर बेज़ जा है तो उसको हम couplet कहते है couplet में एक accept होगा एक accept नहीं होगा ठीक अब क्या है दूसरा flora flora is the actual account of habitat and distribution of plant species in a given area एक given area में अगर हम plant species का पूरा actual account देखे तो उसको हम क्या कहेंगे flora is the actual account of habitat distribution of a plant species of a given area एक given area में जहाँ पे किस किस तरह के plant species रहे है उसको flora कहते है animal species के लिए यही क्या हो जाएगा fauna animal species के लिए यही क्या हो जाएगा fauna ठीक है दूसरा आमने बात किया manuals manuals क्या होता ब्रो manuals are record that contains information for definition identification identification इसी लिए मैंने directly note for identification of names of species found in that तो manual क्या है information रहा है manual लिए ओनर manual होता है ओनर manual क्या होता है ओनर manual लिखो कि एक गाड़ी है मेरे पास अब उस गाड़ी में कौन कौन सा बटन है अगर जानकारी है तो उसको हम कहते है monograph तो monographs are record that contains information of only one text on एक text on के बारे में बात कर रहा है तो monograph ठीक है एक और चीज बचाओ को catalog इसमें miss हो गया है लिख लो catalog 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 क्या होता है catalog देखे होगा न catalog ब्राउशर पूरा कहते है कि माल लो मेरे एक दुकान है बहुत बेसिक सा चीज समझाओ अभी मैं तुम्हें चारों चीज अभी एक बार में समझा दूगा catalog मतलब क्या होगा catalog is the arrangement of of species of a particular area defining defining their features defining their features सम्झों बहुत बहुत बेसिक से example तुम्हें सम्झाता है मानलो एक दुकान में तुम्हें है एक दुकान में क्या है अब दुकान में जो भी समान फरीज है टीवी है यह है वो है ठीक है अब एक फ्रीज तुमने देखने के लिए तुम फ्रीज देखने गया तो तुमको एक कैटलोग पगडा दिया कि सर सैमसंग वाला इसमें ये वाला फ्रीज भी है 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 तो अगर मानलो कि तुम्हे एक shop पे गया, let's say, कि फ्रेज देखने, कुछ ही घया, तो जैसे मैं wash machine देखने जाओंगा, जो मेरा salesman है, मुझे एक catalog देगा, सर यह वाला washing machine है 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 एक catalog दे देगा ठीक है? देख लिए अब इस washing machine तुम्हें पसंद आए कि Samsung का model number F208 हैं को लेना है माल दो, कोई एक Samsung का model F208 लेना है, अब इसके यह F208 कैसे काम करेगा? तो उसके लिए मेरे पास है manual, उसके लिए मेरे पास है manual, यही difference होता है catalog और manual में, जो आप confuse करते हैं, तो हमने इस chapter को सर्धानजली दे दी इस chapter को तो कहीं और से तुमको पढ़ने की जरौवत ही नहीं है this is more than sufficient, जाएए इसका pyq कराईए, इसका exemplar कराईए आपको इसके pyq और exemplar दोनों मेरा एक channel है neat question bank, ठीक है वहाँ जाएए वहाँ पर पूरी playlist बनी होई है pyq और exemplar की इसके pyq और exemplar जाके वहाँ से देख लीजे, हमेशा pyq और exemplar करना आपको खुद से जिस question में doubt हो, उसका जाके वीडियो देट लो, ठीक है, pyq और exemplar की pdf इसकी आपको telegram channel पे मिल जाएए t.me slash anand money 00 comment section से आपका भर जाना चाहिए, hashtag day one of revision यह final revision है, इसके बार आपको दुबारा पढ़ने की जरुवत नहीं है इसका pdf आप रख लीजेगा, exam के दिन आप इस keynote की मदद से पूरा chapter चुटकियों में revise कर पाएंगे पूरा biology का syllabus या पूरी biology किताब 3 घंटे में revise कर पाएंगे, तो exam के एक दिन पहले यह कुझी के तरह काम करेगा और आपको बहुत हल्प करेगा, वीडियो पतन आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्स्राइब कीजिएगा, कल मिलेंगे हैं biological classification के class में comment जरूर कर देना and I'll see you in the plus class at 2 p.m जहां हम plant growth and development करेंगे take care, bye bye and have a great day, thank you